कैलाश गुफा भारत के chhatisgarh के बस्तर जिले में कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित एक प्राकृतिक रूप से निर्मित चूना पत्थर की गुफा है। इसका नाम गुफा के अंदर प्राकृतिक स्टेलेगमाइट संरचना के नाम पर रखा गया है, जो एक शिवलिंगम जैसा दिखता है। कैलाश गुफा का इतिहास पाषाण युग से मिलता है। पुरातात्विक साक्ष्यों से पता चलता है कि गुफा में प्रारंभिक मानवों का निवास था। गुफा में प्राचीन शैल चित्र और नक्काशी भी है। पंद्रहवीं शताब्दी में इस गुफा का उपयोग क्षेत्र के आदिवासियों द्वारा पूजा स्थल के रूप में किया जाता था। उन्होंने गुफा के अंदर भगवान शिव के स्वरूप के रूप में शिवलिंगम की पूजा की। अठारहवीं शताब्दी में इस गुफा की खोज अंग्रेजों ने की थी। वे गुफा की प्राकृतिक सुंदरता और उसके अंदर मौजूद शिवलिंगम को देखकर आश्चर्यचकित रह गए। अंग्रेजों ने गुफा में प्राचीन शैलचित्र और नक्काशी की भी खोज की। कैलाश गुफा एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। पर्यटन गुफा में प्रवेश कर सकते हैं और इसकी प्राकृतिक सुंदरता का आनंद ले सकते हैं। वे शिवलिंगम और प्राचीन शैलचित्र और नक्काशी भी देख सकते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार कैलाश गुफा का निर्माण स्वयं भगवान शिव ने किया था। भगवान शिव हिमालय पर ध्यान कर रहे थे जब उन्हें राक्षस रावण ने परेशान किया था। रावण कैलाश पर्वत को हिलाने की कोशिश कर रहा था जहां भगवान शिव ध्यान कर रहे थे। रावण के उपद्रव से भगवान शिव क्रोधित हो गए। उन्होंने अपनी तीसरी आंख खोली और आग पैदा की, जिससे रावण के दस सिर जल गए। आग ने जमीन में एक गुफा भी बना दी। तब भगवान शिव ने गुफा में प्रवेश किया और अपना ध्यान जारी रखा। कहा जाता है कि यह गुफा एक पवित्र स्थान है जहां भगवान शिव आज भी निवास करते हैं। गुफा में आने वाले पर्यटक गुफा में प्रवेश करते ही भगवान शिव की दिव्य उपस्थिति को महसूस कर सकते हैं। कैलाश गुफा कक्षों में एक श्रृंखला वाली एक बड़ी गुफा है। गुफा को प्राकृतिक चूना पत्थर की संरचनाओं से सजाया गया है, जिसमें स्टेलेक्टाइल्स, स्टेलेगमाइट और स्तंभ शामिल है। गुफा के मुख्य कक्ष में शिवलिंगम है। शिवलिंगम एक प्राकृतिक स्टेलेगमाइट संरचना है जो शिवलिंगम जैसा दिखता है। हिंदुओं द्वारा शिवलिंगम को भगवान शिव के स्वरूप में पूजा जाता है। गुफा में प्राचीन शैलचित्र और नक्काशी भी है। शैलचित्र और नक्काशी पाषाण युग के हैं। वे गुफा में रहने वाले प्रारंभिक मनुष्य के जीवन के विभिन्न दृश्यों को चित्रित करते हैं। कैलाश गुफा एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। पर्यटक गुफा में प्रवेश कर सकते हैं और इसकी प्राकृतिक सुंदरता का आनंद ले सकते हैं। वे शिवलिंगम और प्राचीन शैलचित्र और नक्काशी भी देख सकते हैं। कैलाश गुफा कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है, जो बस्तर के जिला मुख्यालय जगदलपुर से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है। और भी गुफाओं से जुड़ी जानकारी और उनके बारे में जानने के लिए हमारे videos देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।